हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब मस्त होंगे। तो जल्दी से आप लोग आ जाइए, क्लास ज्वाइन करिए। आज हम bsc 2nd year vanaspati vigyan फोर्थ यूनिट में family musaceae पढ़ने वाले हैं। ये एक न्यू फैमिली है म्यूसेसी। ये बहुत ही छोटी फैमिली है, इसमें बहुत कम स्पीसीज रखी गई हैं, बहुत छोटी फैमिली है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा पढ़ने में। थोड़ा मटेरियल है, इसको भी पढ़ लेते हैं। फिर लास्ट फैमिली एक बची हुई है पोएसी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको हम कल पढ़ लेंगे। फिर ये यूनिट का काम खत्म हो जाएगा। ठीक, तो musaceae family जो है इसमें केला आता है, आपका जो बनाना होता है, बनाना प्लांट, केला का पौधा इसमें आता है। ये अभी आपको दिखा रहे हैं हम, यहाँ देखिए, ये देखिए जितना बड़ा लॉन्ग प्लांट है उतना ही बड़ा देखो इसमें फ्रूट फ्रूट लगे हुए हैं, ये केले लगे हुए हैं। ठीक है, इसकी गहार देखो कितनी बड़ी लगी हुई है। तो अलग अलग वैरायटी होती है भाई, इसको समझिए तो अच्छे से। पौधा जितना बड़ा पौधा है उतना ही बड़ा देखो इस तरीके से फ्रूट कितने लगे हुए हैं इसमें। ठीक है, तो ये banana family भी इसको बोला जाता है, musaceae family. Musaceae is a monocotyledon angiospermic family. क्यों भाई, Angiospermic family तो हम पढ़ ही रहे हैं, पुष्पीय पादपों की जो फैमिली है, ठीक है, फ्लावरिंग प्लांट वाली। ये मोनोकोटिलिडन्स होता है। क्या होता है? मोनोकोटिलिडन्स। इसलिए आप जानते ही हो कि मोनोकोटिलिडन्स के कुछ स्पेसिफिक लक्षण भी होते हैं, विशिष्ट लक्षण होते हैं, जैसे कि इसमें जो लीफ होगी उसमें पैरेलल वेनेशन देखने को मिलेगा। तो भाई आप देख लीजिए, इसमें जालिकावत तो है नहीं, सिरा विन्यास, रेटिकुलेट वेनेशन तो होता नहीं है। जो बनाना की लीफ है, यहाँ देखिए ये पत्ते देखिए आप, यहाँ पे किस तरीके का आपको वेनेशन देखने को मिल रहा है। यहाँ पत्तियां देखिए किस तरीके। रेटिकुलेट वेनेशन क्या होता है, जब इस तरीके से जालिकाएं बनने लगती हैं, ठीक, इस तरीके से उसमें जालिकाएं बनती हैं, तब उसको बोलते हैं रेटिकुलेट वेनेशन। ठीक, सिरकाएं निकलती हैं जब ऐसे ऐसे पत्तियों में। और यहाँ देखिए सिंपल इस तरीके से ऐसे ऐसे सीधी रेखाएं इसमें मिलती हैं, ठीक, या फिर पैरेलल वेनेशन इस तरीके का इसमें देखने को मिलता है। तो ये सब मोनोकोट के लक्षण है जो कि आपको प्रदर्शित हो रहे हैं। तो ये मोनोकोटिलेडन की फैमिली है। Musaceae comprises six genera including 150 species which are tropical in distribution. तो इसमें बस सिक्स जेनरा आते हैं और टोटल डेढ़ सौ स्पीसीज रखी गई हैं। तो बहुत ही छोटी फैमिली है और मेनली ट्रॉपिकल एरिया में ये प्लांट ग्रो करते हैं। ठीक है, हमारे यहाँ तो भाई होते हैं केले के पौधे, जानते ही हो आप लोग, सब लोग देखे हो। Habit mostly perennial giant herb होते हैं। अब ये जाइजेंट वर्ड क्या है, जाइजेंट मतलब समझते हो ना, तो हर्ब भाई जो शाकीय पौधे हैं, हर्ब, ठीक है, शाकीय पौधे ये कितने बड़े होते हैं? मैक्सिमम एक से दो तीन फीट के होते हैं, ठीक, एक से तीन फीट हो सकते हैं। बट यहाँ पे क्या है, पौधा शाकीय है, हर्ब है, बिल्कुल भी वुडी नहीं है, उसमें लकड़ी की थोड़ी सी भी मात्रा नहीं है। भाई केले का पौधा देखते हो वो शाकीय तो होता है, पूरा हर्बेसियस स्टेम होता है उसका, लेकिन फिर भी उसकी हाइट होती है लगभग दस से पंद्रह मीटर, सॉरी दस से पंद्रह फीट। केले का पौधा जो है बनाना ट्री, वो कितना बड़ा होता है? <clears throat> दस से पंद्रह फीट होता है, इसीलिए इसको हम जाइजेंट हर्ब बोलते हैं। पेरिनियल मतलब बहुवार्षिक, तो ये तो आप जानते ही हो केले का पौधा ऐसा तो है नहीं एक ही साल में उसका पूरा लाइफ साइकिल कंप्लीट हो जाता है, मरता तो है नहीं वो, काफी सालों तक खड़ा रहता है। तो मोस्टली पेरिनियल जाइजेंट हर्ब होते हैं विद अंडरग्राउंड राइजोम्स। आपको ये भी पता है कि जिसको हम पोतिया बोलते हैं ना, वो छोटे छोटे उग आते हैं ना नीचे से, तो उसको जब केले के पौधे में नीचे खोदोगे तो जड़ जो होंगी वो कंद के रूप में आपको मिलेंगे, अंडरग्राउंड राइजोम्स होते हैं, ठीक। जैसे कि म्यूसा, ये केले का ही नाम है, जो बनाना प्लांट है आपका उसका साइंटिफिक नेम होता है म्यूसा, जीनस का नाम है, ठीक। और रेविनाला, जो रेविनेला है सो ट्री हैबिट, ये एक ऐसी स्पीसीज जिसमें आती है जीनस जिसमें आपको ट्री हैबिट देखने को मिलती है। Orchidantha is a stemless rhizomatous herb, तो इसमें स्टेम ही नहीं होता है, बस मिट्टी के अंदर राइजोम ग्रो कर जाते हैं, ठीक, राइजोम के रूप में होता है, मॉडिफाइड होता है। Orchidantha is a stemless rhizomatous herb, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पे पूछा जाता है क्वेश्चन, ठीक, कि स्टेमलेस राइजोमेटस हर्ब का नाम बताइए, ठीक, तो याद रखना है ऑर्किडेंथा जो कि musaceae family से बिलोंग करता है। चलिए आइए अब हम वेजिटेटिव कैरेक्टर की बात करते हैं। Vegetative character, the stem is generally false. आप सब लोग जानते हो कि स्टेम कैसा होता है, बनाना का ट्री आप देखे ही हो, तो स्टेम फॉल्स होता है, stout central axis which may grow in Musa, ये सी हट जाएगा यहाँ से भाई, सी का कोई काम नहीं है, मस्का लिखा, Musca domestica, Musa to a height of ten to fifteen feet, मतलब दस से पंद्रह फीट तक ये हाइट ले लेते हैं plant. The true stem grow up through the sheath and forms the large compound spadix. ये जो स्पेडिक्स होता है <coughs> सॉरी, स्पेडिक्स टाइप का इन्फ्लोरेसेंस भी इसमें होता है। जो भी देखे थे ना साथ, जितना बड़ा पौधा था उतनी ही बड़ी गाहर उसके साथ में थी जिसमें फ्रूट लगे थे, हॉर्ल में प्रेजेंट थे circular. In Musa formation of the inflorescence marks the end of its growth. ठीक है, तो जहां से इन्फ्लोरेसेंस स्टार्ट हो जाता है वहीं से इसकी ग्रोथ जो है वो बंद हो जाती है ऊपर। इसके टॉप से एकदम जो प्लांट होता है प्लांट के टॉप पे ऊपर इन्फ्लोरेसेंस पाया जाता है। ठीक, मैक्सिमम भाई सब में टॉप पे ही होता है, लेकिन इसके एकदम स्टेम जो होता है उसके चारों ओर पत्तियां होंगी टॉप पे। जैसे आप वो नारियल का पौधा देखते हैं ना, उसी टाइप की इसकी भी हैबिट है कुछ। ऊपर पत्तियां निकली होती हैं चारों ओर को और बीच से सेंटर से निकलती है फ्रूट वाली वही inflorescence. The leaves are simple, पत्तियां सिंपल होंगी, देखे ही हो अभी मैंने आपको दिखाया। Spirally arranged leaf blades are oblong with pinnately parallel venation. तो स्पाइरली अरेंज होती हैं, सर्कुलर मतलब चारों ओर होगी, पत्तियां निकली होती हैं इस तरीके से। गन्ने की पत्ती आप देखे होंगे उस तरीके से निकलती है ना, जो शुगर कैन होता है। पैरेलल वेनेशन होता है, usually torn into ribbons by wind. तो हवा में इस तरीके से हिलती रहती हैं, जब हवा आती है तो क्या होता है, ऐसे ऐसे हिलती रहती हैं आपस में। Floral character, flowers are bisexual, मतलब जो इसमें पुष्प होंगे वो द्विलिंगी होंगे। पॉलीगैमस इन म्यूसा, जो बनाना का ट्री है आपका, ठीक है, केले का पौधा, केले का पौधा, उसमें आपको पॉलीगैमस टाइप के दिखते हैं। <clears throat> स्लाइटली जाइगोमॉर्फिक होते हैं, ट्राईमेरस होते हैं मतलब त्रितयी होते हैं, एंड इपीगाइनस। इपीगाइनस कहने का मतलब जो ओवरी होगी वो कैसी होगी, ओवरी इंफीरियर होगी, इंफीरियर, ठीक है। और जाइगोमॉर्फिक कहने का मतलब कहीं से भी डिवाइड करोगे तो नहीं दो पार्ट में डिवाइड होंगे, सिर्फ एक ही ऐसी पोजीशन होगी, जगह होगी जहां से आप फ्लावर को दो बराबर पार्ट में डिवाइड कर सकते हो। मीडियन सेपल इज एंटेरियर, ठीक। तो ये इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है फ्लावर्स के, ठीक। आप सबका बहुत कमेंट आ रहा है सर जूलॉजी की क्लास क्यों नहीं रह रहे हो, तो इस टाइम जो है थोड़ी सी प्रॉब्लम है, मेरी तबीयत नहीं ठीक है, इसीलिए ज़्यादा क्लासें आपकी नहीं ले पा रहा हूँ। डेंगू हो गया है मुझे, तो देखो धीरे धीरे वो सही होगा। फिर भी मैं आपकी कोशिश करके रोज़ एक एक क्लास तो थर्ड सेमेस्टर और फर्स्ट सेमेस्टर सबकी ले रहा हूँ, ठीक। तो जल्दी ही आपकी जूलॉजी और केमिस्ट्री सबकी क्लासें स्टार्ट हो जाएंगी, थोड़ा सा मैनेज करना पड़ेगा अभी लगभग दो तीन दिन तक, ठीक है। फिर भी आपको एक क्लास तो रोज़ मिलेगी। पेरियंथ इज टू होल्स, मतलब दो होल में प्रेजेंट होंगे और प्रत्येक में तीन तीन मेंबर होंगे, ठीक है, with three members in each and the lobes are similar और डिस्टिंग्विश फ्री और यूनाइटेड।
Lateral members of the inner whorl are united with members of the outer whorl, मतलब जो साइड वाले <clears throat> मेंबर होंगे पेरियंथ के, तो वो आउटर होल जो है उस उसके साथ जुड़े हुए होते हैं। एंड्रोसियम जो मेल पार्ट होता है फ्लावर का, इसके बारे में देखते हैं। Androecium consist of six stamens in two whorls of three each, मतलब टोटल सिक्स स्टेमेंस होते हैं और वो भी किस तरीके से, दो होर्ल में प्रेजेंट होंगे। मान लीजिए एक ये है स्टेमन, ठीक, और एक ये दूसरा है और एक यहाँ से निकला है, कुछ इस तरीके से आप मान लीजिए। तो ये एक होर्ल हो गया। अब एक दूसरा होर्ल होगा जिसमें तीन प्रेजेंट होंगे इस तरीके से, ठीक। गए तो ये सब ऊपर को ही होंगे फ्लावर में, तो दो होर्ल में प्रेजेंट होते हैं, ये कहने का मतलब है, ठीक है। और प्रत्येक होर्ल में तीन तीन स्टेमन्स होते हैं। ज़्यादातर सभी फर्टाइल होते हैं, क्योंकि आपको पता है कुछ स्टेमन ऐसे होते हैं जो स्टेराइल होते हैं, जो पोलन ग्रेन उत्पन्न करने में सक्षम नहीं होते हैं, उनको हम स्टेमिनॉइड बोलते हैं। All are fertile in Musa और इंसिटी एंड रेविनेला। तो ये कुछ स्पीसीज जिसमें सबके सब फर्टाइल होते हैं, सभी पोलन ग्रेन प्रोड्यूस करने में सक्षम होते हैं। इसके अलावा एक दो स्पीसीज ऐसी भी हैं <clears throat> जीनस इसी में जो कि जिनमें कुछ स्टेमिनॉइड होते हैं, कुछ फर्टाइल होते हैं। स्टेमेंस आर फ्री, मतलब स्टेमन जो होंगे वो फ्री होते हैं, मुक्त रूप में प्रेजेंट होते हैं। डाइथीकस होते हैं, डाइथीकस आप समझते ही हो, इस तरीके से दो थीका होंगे, ठीक, डाइथीकस होते हैं। And introrse anthers dehisces by longitudinal slits, मतलब जो एंथर है ऊपर डाइथीकस, इनमें लॉन्गिट्यूडनल वाल होती है जिससे डिहेसेंस होता है जब पोलन ग्रेन मैच्योर हो जाते हैं। गाइनोसियम की बात करते हैं, फीमेल पार्ट जो होता है ओवरी, गाइनोसियम इज ट्राइलोक्यूलर, तो इसमें सॉरी ट्राइकार्पिलरी सिंकार्पस होती है। कैसी होती है? सिंकार्पस, सिंकार्पस होगी। ओवरी इज इन्फेरियर, जो कि स्टार्टिंग में ही पॉइंट मिला था, इंफेरियर कहने का मतलब एपिगाइनस या पेरीगाइनस होगा, ठीक, विद आ टर्मिनल स्टाइल। तो भाई एक स्टाइल तो होगी ही, ये ओवरी है तो इसमें एक स्टाइल और स्टिग्मा तो प्रेजेंट ही होगा, and capital stigma, capitate stigma, ठीक। Ovary is trilocular, इसमें तीन लोक्यूल होंगे, ठीक है, इस तरीके से तीन लोक्यूल प्रेजेंट होते हैं, ट्राई लोक्यूलर होगी विद न्यूमरस एनाट्रोपस ओव्यूल्स, ठीक। तो एनाट्रोपस ये पोजीशन के अकॉर्डिंग ओव्यूल के टाइप होते हैं, ठीक। तो एनाट्रोपस कई सारे ओव्यूल्स इसमें प्रेजेंट होते हैं, इस तरीके से ओव्यूल बहुत सारे प्रेजेंट होंगे लोक्यूल में। ऑन एक्जाइल प्लेसेंटेशन, ठीक, तो एक्जाइल प्लेसेंटेशन होगा, इस तरीके से सेंटर में ही प्रेजेंट होंगे सभी, ठीक है। चलिए भाई फ्रूट की बात करते हैं कैसे होते हैं। फ्रूट इज अ बेरी, जैसे बनाना होता है जो आपका म्यूसा, और साइजोकार्प भी हो सकता है, हेलिकोनिया, ये इस जो जीनस है इसमें साइजोकार्प फ्लावर फ्रूट का टाइप है। एंड ल्यूकिलिसिडल कैप्सूल, जैसे कि रेविनेला और स्ट्रे स्टेलिजिया, तो ये ऐसे जीनस तो इसमें अलग अलग टाइप के फ्लावर फ्रूट देखने को मिलते हैं, ठीक है। तीनों टाइप के मिलेंगे आपको, बेरी भी मिलेगा और इसमें साइजोकार्प भी होगा और कैप्सूल टाइप के फ्रूट भी पाए जाते हैं। बस आपको एग्जाम्पल याद रखना है सभी, ठीक है। सीड इज नॉन इंडोस्पर्मिक, आभ्रूणपोषी होते हैं। कैसे? आभ्रूण पोषी, आभ्रूणपोषी का मतलब समझते ही हो, ठीक है। नॉन इंडोस्पर्मस मतलब इंडोस्पर्म सीड में प्रेजेंट नहीं होगा। कुछ ऐसे सीड होते हैं फैमिली, कुछ फैमिली ही ऐसी हैं जिनमें क्या होता है, जो सीड होता है जब तक जर्मिनेट नहीं कर जाता है तब तक उसमें क्या होता है, इंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है, और कुछ में नहीं होता, तो ये नॉन इंडोस्पर्मस होते हैं, आभ्रूणपोषी। Perisperm is abundant, seed are areolate in Ravenala, तो ये इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। पेरी पेरीस्पर्म जो होता है वो काफी मात्रा में प्रेजेंट रहता है सीड के अंदर, ये आपको याद रखना है, ठीक। यहाँ पे देखिए आपको कुछ स्पीसीज दिखाता हूँ। देखिए इसमें देखिए फ्रूट किस तरीके के अरेंजमेंट के हैं, तो इसकी सेम जीनस में, एक ही जीनस में अलग अलग प्रकार की स्पीसीज हैं, ठीक है। उन स्पीसीजों में अलग अलग अरेंजमेंट के फ्रूट और फ्लावर्स इसमें लगते हैं। यहाँ पे देखिए आप इस तरीके से लगे हुए हैं, ये केला इतना यहाँ पे लगा हुआ है, फिर इस साइड में लगे, अल्टरनेट इस तरीके से ग्रो करते हैं, ठीक। इसके अलावा देखिए इसमें कलर चेंज है, अलग अलग टाइप के इसमें पाए जाते हैं, ठीक है। ये देखिए इसमें भी होर्ल हैं लेकिन ज़्यादा डिस्टिंग्विश नहीं है, बराबर डिफरेंस नहीं दिख रहा होगा। ये ये जो है पूरा कंप्लीट रिंग में प्रेजेंट है। यहाँ पे देखिए, ये देखिए ये एकदम देसी केला है, ठीक।
समझ रहे हो ना, इसमें कोई हाइब्रिडाइजेशन नहीं करवाया गया। इसके अलावा इसकी देखिए कुछ और स्पीसीज होती हैं जो इस तरीके से उगती हैं, ठीक है। इसके स्टेम जो होते हैं थोड़ा पतले होते हैं और ये इस तरीके से उगते हैं। देखो ये उसी की स्पीसीज है, केले के ही अलग अलग प्रजातियां हैं जो देखने को। ये देखिए इन्फ्लोरेसेंस यहाँ पे आपको दिख रहा है किस तरीके से ये पत्तियां चारों ओर इस तरीके से पत्तियां चारों ओर निकली होती हैं और सेंटर से इन्फ्लोरेसेंस निकलता है, ठीक, उसी में आपके केला लगते हैं, ठीक है। <coughs> ये अलग अलग पार्ट है जो कि इम्पोर्टेंट है, ये आपको डायग्राम भी बनाने पड़ेंगे अगर फैमिली ये पूछी जाती है तो, ठीक। यहाँ पे देखिए ये आपको लीफ दिखाई गई है इस तरीके से, और देखो यहाँ टॉप एकदम सेंटर से निकला हुआ है, ठीक है। इसमें फ्रूट लगे हुए हैं, पके हुए केले आपको दिख रहे हैं, ठीक। बहुत लोग खाने भी चाहते होंगे, कुछ लोग सोच रहे होंगे सर सर्दी हो जाएगी, ठंडी चल रही है। ब्रांच्ड स्पेडिक्स यहाँ पे दिख रहा है आपको, ठीक है। और ये है स्यूडो स्टेम, या इसी को आप बोलते हो फॉल्स स्टेम, क्योंकि इसमें बिल्कुल भी वुड नहीं होती है, समझ रहे हो। और ये 10 से 15 फीट, 10 से 15 फीट हाइट ले लेता है लगभग, और है हर्ब ही, क्या है हर्ब है, इसीलिए इसको जाइजेंट हर्ब बोला जाता है। यहाँ पे इन्फ्लोरेसेंस दिखाया गया है, आउटर टेपल और ये इनर टेपल है, ठीक। यहाँ पे स्टिग्मा है, ये भाई ओवरी के अंदर की बात दिखाई जा रही है ना, ये एंथर है। तो यहाँ पे देखिए 1 2 3 4 5, और ये उस साइड में होगा, तो इसमें टोटल छः छः स्टेमन्स प्रेजेंट हैं, इसके ये एंथर हैं, ठीक है। और बीच में स्टिग्मा है, यहाँ पे ओवरी प्रेजेंट होगी अंदर। लेबेलम भी इसमें बनता है। लेबेलम क्या होता है मैंने आपको पहले भी समझाया है, ये ओवरी है, ठीक। तो देखिए <clears throat> ओवरी सबसे नीचे है, बाकी पार्ट जो है फ्लावर के वो सब ऊपर से निकल रहे हैं, इसलिए ओवरी नीचे प्रेजेंट है, सबसे नीचे है बाकी पार्टों से, इसीलिए यहाँ पे ओवरी कैसी है, इन्फेरियर ओवरी होगी और एपिगाइनस टाइप ऑफ फ्लावर होगा, ठीक। यहाँ पे देखिए ये साइडें होती हैं, एबेक्सियल साइड होती है और एडेक्सियल होती है, तो ये अलग अलग साइडें होती हैं। यहाँ पे देखो फ्लावर्स दिखाए गए हैं, ये बड़े बड़े सेपल होते हैं इसमें, इसके अंदर यहाँ पे फ्लावर्स प्रेजेंट होते हैं। यहाँ देखिए स्टेमन को और लार्ज दिखाया गया है, ये फिलामेंट है। आप जानते हो स्टेमन में तीन पार्ट होते हैं, फिलामेंट होता है, ऊपर एंथर होता है और नीचे इसका बेस होता है, ठीक है। ये जो एंथर है ये डाइथीकस होता है, इसको और ज़्यादा माइक्रोस्कोपिक व्यू है वैसे भी ये, इसका जब माइक्रोस्कोपिक व्यू लोगे आप तो इसमें आपको दो थीका दिखेंगे, ठीक। दो थीका मतलब ये इस तरीके का होगा, इसको कट करोगे तो इसके अंदर पोलन ग्रेन्स भरे पड़े होंगे, ठीक।
यहाँ पे देखिए ये ओवरी का सेक्शन दिखाया गया है जिसमें लोक्यूल हैं, तीन लोक्यूल प्रेजेंट हैं, एक दो तीन, और इसके अंदर ओव्यूल देखिए ओव्यूल लगे हुए हैं। अब आपको लग रहा होगा कि ये एक ही एक ओव्यूल है, नहीं, ये अब तुमको इसमें एक वर्ड आया था सिंकार्पस ओवरी। सिंकार्पस मतलब जो ओव्यूल होंगे वो आपस में यूनाइटेड होंगे, जुड़े हुए होंगे, युक्तांडपी। कहने का मतलब ये अगर इसका एक ओव्यूल मैं अलग बनाता हूँ ये तो इस तरीके से होगा, ये ऐसे ओव्यूल दिख रहा है आपको इस तरीके का, और इसमें ओव्यूल इस तरीके से छोटे छोटे सब जुड़े होंगे आपस में, ऐसे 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 तमाम कई सारे ओव्यूल्स इसमें चिपके होंगे, एनाट्रोपस टाइप, ठीक है। तो इसमें ओव्यूल न्यूमरस होते हैं, न्यूमरस में कई सारे होंगे संख्या में। इंटीरियर मीडियन कार्पेल ये आपको यहाँ पे दिखाया गया है। ये गाइनोसियम देखिए इसको दूसरे तरीके से रिप्रेजेंट किया गया है, ये नीचे ओवरी है, ठीक है, और यहाँ से आपके बाकी पार्ट उगते हैं, ठीक है, ऐसे समझिए ये ओवरी है, ये स्टाइल है और ये स्टिग्मा है, यहाँ से इसके दूसरे पार्ट निकलते हैं, ठीक इस तरीके से। ये मान लीजिए आप स्टेमन है, डाइथिकस स्टेमन, इसी तरीके से बहुत सारे स्टेमन लगे होंगे। यहाँ पोलो, पोलन ग्रेन्स बनते हैं और वो स्टिग्मा पे झड़ेंगे मैच्योरिटी पे, जिससे क्या होगा, इसमें फर्टिलाइजेशन होगा, ठीक, फल वगैरह बनेंगे। और ये ओवरी देखिए आप, ओवरी, ओवरी जो है ये नीचे होती है, बाकी इसके पार्ट इसके ऊपर से निकलते हैं, इसीलिए इन्फ्लोरेसेंस, सॉरी जो ओवरी होती है उसका टाइप होता है एपिगाइनस। यहाँ पे देखिए आपको फ्लोरल डायग्राम और फ्लोरल फार्मूला लिखा हुआ है, किस तरीके से प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। बी आर मतलब ब्रैकेट होता है ना, परसेंटेज लगा है, मतलब ये कैसे होंगे, जाइगोमॉर्फिक होंगे। किस टाइप के होंगे, जाइगोमॉर्फिक होंगे, ठीक है। और बाइसेक्सुअल फ्लावर होते हैं। फ्लावर्स कैसे होते हैं, बाइसेक्सुअल होंगे, ठीक है। और यहाँ पे पेरियंथ छः होते हैं, दो एक होर्ल में होंगे, सॉरी दो होर्ल में प्रेजेंट होते हैं, three plus one plus one लिखा हुआ है, ठीक। ये, ये तीनों जुड़े हुए हैं, पांचों जुड़े हुए हैं। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा है अच्छे तरीके से किस तरीके से प्रेजेंट है। एक अलग से प्रेजेंट है और तीन और दो पांच आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक। एक दो तीन चार पाँच, पांचों जुड़े हुए हैं, तो थ्री प्लस टू उसके ऊपर ब्रैकेट लगा है। एंड्रोसियम थ्री प्लस थ्री में होते हैं, कितने होते हैं, थ्री प्लस थ्री में होते हैं। एक दो तीन चार पाँच, और एक यहाँ पे ये आपको कटआउट दिखाया है, इसके उस साइड में होगा, इसमें छपा नहीं है, ठीक है। तीन प्लस तीन के अरेंजमेंट में होते हैं। गाइनोसियम, तो गाइनोसियम भी इसमें कितने होंगे, तीन होंगे और बंद होते हैं, इसमें तीन लोक्यूल होते हैं ना इस तरीके से, और आपस में जुड़े हुए भी होते हैं। यहाँ देख लीजिए ये बना है, जस्ट उसी का व्यू दिखाया गया है। ये जो है ना वहाँ पे सेम यही, तो यहाँ पे थोड़ा लार्ज करके दिखाया गया, तीन लोक्यूल होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये प्रेजेंट होता है। चलिए हम बात करते हैं हम इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस की। इसका इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस तो आप लोग जानते ही हो, ठीक है। इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस बहुत ही कम स्पीसीज हैं, कम जीनस हैं, तो कम इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस। लेकिन भाई केले वेले तो काफ़ी यूज किए जाते हैं। फ्रूट ऑफ म्यूसा पार्डिसिका, ठीक है, ये जो कच्चा केला होता है ना, ये देसी केला, ठीक है, कच्चा केला, are eaten as vegetable after cooking. तो इसको सब्जी भी बनती है केले की, आप सब लोग खाए होंगे, जानते ही हो। तो इसको कुकिंग किया जाता है, सब्जी बनाई जाती है। फ्रूट ऑफ म्यूसा सेपियंटम, जो बनाना है केला, are eaten when ripe. Alcoholic drinks such as banana wine, banana brandy, banana rum, banana beer, etc. are distilled from the ripe fruits, comma, fruit pulp is used in dyeing cotton, silk, leather and even whole. तो इसके और भी कई सारे होते हैं इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस, हालांकि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस वाला नहीं है, बस इसमें आप जानते ही हो फ्रूट एडिबल होते हैं, हम लोग खाते हैं केले को, और इसके अलग अलग स्पीसीज है जिसमें वेजिटेबल के रूप में हम सब्जियों खाते हैं, ठीक है। तो यही सब इसके इम्पोर्टेंस है। बहुत ज़्यादा इसके मेडिसिनल वैल्यू वगैरह ये सब चीज़ें नहीं है ना, तो इसमें कोई वो बस ये है कि फ्लेवर वगैरह में यूज कर लेते हैं, बनाना फ्लेवर आप जानते ही हो। तो वैसे तो आजकल हम किसी भी चीज़ से कुछ भी बना लेते हैं, तो आपको पता ही है टेक्नोलॉजी बहुत हाई है। तो I hope आपको ये फैमिली भी मस्त तरीके से समझ में आई होगी। छोटी फैमिली थी, कम समय में कंप्लीट हो जाएगी। आप एक दो बार इसको लिखोगे अपने हाथों से, सभी चीज़ें याद हो जाएंगी। बस समस्या स्पीसीज को याद करने में होता है, साइंटिफिक नेम, तो उसको आप बस यही है शॉर्ट रिवीजन रोज करते रहिएगा। रोज एक एक फैमिली को अपने जो है निगाहों तले रोज लाइए, दो दो मिनट हर फैमिली को देख लीजिए, ठीक, और लिख के चेक करिए। एक भाई दो दो तीन तीन बार लिखना तो सभी फैमिली को है, इसके अलावा रोज उनको देखते रहिए, कॉपी पे एक जगह लिख लीजिए, उसको रटते रहिए, ठीक। रोज का रोज दो तीन मिनट देख लिए, इससे क्या होता है चीज़ें ताज़ी रहती हैं, ठीक है, बोलती नहीं है जल्दी। तो लास्ट फैमिली बची है पोएसी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ये फैमिली भले ही उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं थी, क्वेश्चन कम करा रही आते हैं इस पर, लेकिन पोएसी फैमिली पे भाई क्वेश्चन खूब आता है, गेहूं वाली जो फैमिली है, तो वही इंपॉर्टेंट है, लास्ट फैमिली है। कल हम उसको भी पढ़ लेंगे, उसके बाद में फिफ्थ यूनिट स्टार्ट होगी, ठीक है। तो अगर कोई दिक्कत है, कोई डाउट है आप लोगों को, तो आप लोग ज़रूर कमेंट बॉक्स में अपने डाउट को पूछिए, ठीक है, हम जरूर उसका रिप्लाई करेंगे। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए okay bye, all the very best, thanks for watching, जय हिंद, जय भारत।